हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Market Gyan में। आज के हम इस वीडियो में बात करेंगे तीन स्टॉक के बारे में, आईआरएफसी, ट्राइडेंट और अदानी ग्रुप के बारे में हम यहाँ पे बात करने वाले हैं कि कैसे इन सारी सिचुएशन में भी अदानी ने एक नई कंपनी बनाई है और उसका कामकाज क्या रहने वाला है, क्या आप अगर इसके शेयर होल्डर हो तो आपको क्या बेनिफिट रहने वाला है, इन सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। और बात करेंगे यहाँ पे ट्राइडेंट के बारे में। आज फिर से आपको तेज़ी का माहौल देखने को मिला। क्या चालीस रुपये के जो मोतीलाल ओसवाल की तरफ से टारगेट आए थे वो हाल फिलहाल में ही इसी वीक अचीव होंगे या फिर अभी इसमें टाइम लगेगा। साथ के साथ फिर हम बात करेंगे आईआरएफसी के बारे में। तो वीडियो को अगर आप लास्ट तक देखोगे आपको सारी चीज़ों के बारे में अच्छे से इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर करिएगा। चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे अदानी ग्रुप के बारे में। डायरेक्टली न्यूज़ पर लेकर चलता हूँ। यहाँ पे आप देखो कि जो अदानी ग्रुप है उन्होंने विवादों के बाद भी एक नई कंपनी बनाई है और इसका कामकाज क्या रहने वाला है वो मैं आपको सारी चीज़ें बताता हूँ। कंपनी का जो नाम रहने वाला है वो रहने वाला है अदानी पेल्मा कोलीज। यहाँ पे आपको ये जो अदानी एंटरप्राइज है वो पूरी तरीके से हंड्रेड फीसदी जो है वो मालिकाना हक वाली अनुषंगी कंपनी जो है। इस कंपनी का जो गठन है वो सात अप्रैल को किया गया है। आपको यहाँ से ये सारी चीज़ें समझ में आएगी कि अदानी को ऐसे सच कोई भी बहुत बड़ा फ़र्क नहीं पड़ रहा है, लेकिन हाँ चीज़ें ज़रूर ख़राब हुई हैं, लेकिन ये भी एक बेस्ट ऑप्शन रहता है कि अपना काम आपको करते रहना चाहिए, इवन मार्केट में चाहे कुछ भी हो रहा हो। नई कंपनी का नाम तो मैंने आपको बता दिया, पेल्मा कोलीरीज। और अगर आप देखोगे तो यहाँ पे चीज़ें समझ में आएंगी कि अदानी एंटरप्राइजेस ने बताया है कि इस कंपनी की जो स्थापना है वो 10 लाख रुपए की शुरुआती ऑथराइज शेयर पूंजी और 5 लाख रुपए की पेड अप शेयर पूंजी यानी पेड अप शेयर कैपिटल के साथ की गई है। और अगर आप देखोगे तो ये कोल हैंडलिंग सिस्टम समेत कोल वाशरी बनाने या फिर चलाने का बिजनेस करेगी तथा इस संबंध में सभी आवश्यक काम करेगी। यानी कि आपको ये जो प्रॉपर जो कंपनी है वो आपको कोल से रिलेटेड सारी चीज़ें करते हुए नज़र आने वाली है। अब अगर आप यहाँ पे देखोगे तो हालांकि अदानी समूह ने तमाम आरोपों का अपनी ओर से जवाब दिया है। समूह ने हिंडनबर्ग की रिपोर्ट को भी टारगेटेड और एजेंडा पर आधारित बताया था। उसके बाद कंपनी ने कारोबार करने की रणनीति में भी बदलाव किया है और नए बिजनेस शुरू करने के बजाय से पहले से चल रहे बिजनेस के जो ओवरऑल चीज़ें हैं उसको और मजबूत करे जाने की बात की गई है। और अगर आप देखोगे तो इसी बीच अदानी समूह ने पड़ोसी देश बांग्लादेश को बिजली का निर्यात भी शुरू कर दिया है। यानी कि ओवरऑल चीज़ें जो है वो मेरे ख्याल से तो अच्छी होती चली जा रही हैं।
चाहे हम इनके बिजनेस के बारे में बात करें या फिर अभी पोर्ट के बारे में भी बात करी थी, न्यू पोर्ट एक्वायर किया है। फिर अगर हम इसके ओवरऑल बिजनेस के बारे में बात करें कि एक्सपोर्ट इंपोर्ट वाला सिनेरियो भी पूरा सही से चल रहा है, अदानी एंटरप्राइजेस को भी ग्रो कर रहे हैं, नंबर्स भी निकल के आए थे, बिलमार के भी नंबर निकल के आए थे, वो सारी चीज़ें भी सही नज़र आ रही हैं। यानी कि ओवरऑल जो है वो अभी तक तो ग्रुप में कोई भी दिक्कत नज़र नहीं आई है, ना ही इवन सेबी, आरबीआई या फिर आप कोई भी इन्वेस्टिगेशन सेल की तरफ से कोई भी जो है वो चीज़ें ख़राब नज़र नहीं आई हैं। तो मेरे ख्याल से तो अगर आपने इसमें पोजीशन बनाई हुई है तो डेफिनेटली आप इसको होल्ड कर सकते हो और जब भी आपको बाय एट डिप वाला सिनेरियो भी लगे तो आप यहाँ पे इसमें बाइंग कर सकते हो। और साथ के साथ इसमें वही लोग इन्वेस्ट करें जो हाई रिस्क कैटेगरी में आते हैं, यानी कि हाई रिस्क हाई रिटर्न वाले जो इन्वेस्टर हैं वही इस ग्रुप को अभी देखें, क्योंकि न्यूज़ बेस्ड मूवमेंट चल रहा है। अगर पॉजिटिव न्यूज़ आती है तो ये डेफिनेटली अपसाइड पे जाता ही है, सर्किट लग जाते हैं। लेकिन हाँ, वहीं पे अगर कोई भी नेगेटिव न्यूज़ भी आ जाती है जिसका सोर्स भी नहीं हो तो भी इसमें नेगेटिव या फिर लोअर सर्किट लग जाते हैं, तो ये देख के आपको चलना पड़ेगा। अब बात कर लेते हैं ट्राइडेंट लिमिटेड के बारे में। ट्राइडेंट में आज के दिन भी एक अच्छा मूवमेंट देखने को मिला, करीबन 1.25% के आसपास का मूवमेंट था और शेयर की जो क्लोजिंग आज के दिन हुई है बत्तीस रुपये चालीस पैसे पर हुई है। यानी कि कल भी अगर आप देखोगे आठ परसेंट के आसपास का मूवमेंट गया, आज भी यहाँ पे बेहतरीन मूवमेंट गया। वहीं पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो आठ परसेंट का ही रिटर्न्स अभी तक देखने को मिल रहे हैं, यानी कि जो एक दो परसेंट की तेजी बनी है उसी के बदौलत जो मूवमेंट है वो पॉजिटिव में आया है, अदरवाइज शेयर जो है वो नेगेटिव मूवमेंट ही दिखाते हुए नजर आ रहा था। पिछले छः महीने में भी अगर आप देखोगे तो नेगेटिव रिटर्न्स ही हैं करीबन दस परसेंट के आसपास के। लेकिन अब इसमें अचानक से तेजी का माहौल जो है वो क्यों बना वो मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ। इसके पीछे के कुछ दो तीन रीजंस हैं। सबसे पहला रीज़न निकल के आता है इनके क्वार्टर फोर के जो प्रोडक्शन नंबर आए हैं वो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन रहे हैं, जिसमें अगर आप देखोगे तो इनके जो ओवरऑल डिवीजन्स हैं जिसमें आपको पेपर, यान, केमिकल, हर एक पर्टिकुलर डिवीज़न में क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस या ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो बेहतरीन नंबर है वो देखने को मिला है। यानी कि अगर आप बाथ लिनन में देखोगे सात percent month on month basis, bed linen में देखोगे तेरह परसेंट, यान में पंद्रह परसेंट, यानी कि छोटे मोटे परसेंटेज के साथ नहीं, एक बड़े परसेंटेज के साथ यहाँ पे आपको जो है वो मोमेंटम दिखाई दे रहा है। और इसी वजह से भी अगर आप देखोगे जो शेयर है वो एक अच्छा खासा बुलिश मूवमेंट क्लेम करने में यहाँ पे सफल नज़र आ रहा है। और इसके पीछे का जो दूसरा रीज़न निकल के आया था वो ये था कि यहाँ पे इनके प्रमोटर्स ग्रुप की तरफ से एक बहुत बड़ी बाइंग करी गई थी और जो असली माहौल बना वो उसी के बाद ही बना, यानी कि एक अच्छा खासा माहौल उस पर्टिकुलर स्टेप की वजह से बन गया, जिसके बाद शेयर में अगर आप देखोगे तो मोस्टली ये टॉप गेनर की लिस्ट में आ रहा है। आज के दिन अगर आप देखोगे तो ओवरऑल मोमेंटम जो है पॉजिटिव ही रहा है, लेकिन हाँ ऐसा नहीं है कि हर दिन आपको सर्किट जैसा ही सिनेरियो देखने को मिलेगा, क्योंकि अगर आप देखते हो बहुत सारे लोग जो है पोजिशनल भी इन्वेस्टमेंट करते हैं, पोजिशनल स्ट्रेटेजी बनाते हैं, जैसे आज खरीदा और दो तीन दिन के अंदर भी अगर उनको आठ दस परसेंट के रिटर्न बन गए तो वो डेफिनेटली वहाँ से प्रॉफिट बुकिंग कर लेते हैं। तो उस वजह से भी हो सकता है कभी-कभी आपको गिरावट या फिर जो एक जैसे आज के दिन का मूवमेंट है वैसा देखने को मिल जाए। मोतीलाल ओसवाल ने चालीस रुपये के टारगेट दे रखे हैं शॉर्ट टर्म के, तो वो आप देख के चल सकते हो। बाकी फंडामेंटल एनालिसिस वगैरह मैं बहुत बार इस चैनल पे कर चुका हूँ, इसमें आपको डिविडेंड वगैरह भी मिल जाता है, तो वो सारी चीज़ें आपको देखने को करनी पड़ेगी कि क्या ये शेयर आपके हिसाब से सही है या फिर नहीं, उसके बाद ही इसमें पोजीशन जो है वो आप बना सकते हैं। अब यहाँ पे बात करें I R F C की, तो I R F C में कोई बहुत बड़ा मूवमेंट जो है वो अभी तक नहीं आया। आज के दिन तो आपको नेगेटिव माहौल ही देखने को मिला, करीबन पॉइंट सेवन टू परसेंट का, सत्ताईस रुपये चालीस पैसे पर शेयर की जो क्लोजिंग है वो देखने को मिली है। अब जो मेन चीज़ है वो ये है कि इसके पास बहुत सारे जो प्रोजेक्ट्स हैं वो आते हुए नज़र आ रहे हैं, जिसमें अगर आप देखोगे तो एक टाइप से जो आर बी एन एल वाला सिनेरियो है वो भी इसी के अंडर आता है, क्योंकि आपको पता ही है मैंने बहुत बार इसके बिजनेस के बारे में डिस्कशन किया है, तो आपको पता ही होगा कि आर बी एन एल और इरकॉन जैसी जो आपको कंपनीज़ हैं वो इसी के अंडर काम करते हुए नज़र आती हैं। तो डेफिनेटली प्रोजेक्ट्स तो बहुत सारे हैं, लेकिन हाँ मोमेंटम अभी नहीं बन पाया है, वो शायद क्वार्टर फोर के बाद बन जाए, जो कि आपको बहुत ही जल्दी नंबर्स आते हुए नज़र आ सकते हैं, जिसमें इस बार चांसेस हैं कि डिविडेंड आपको ये कंपनी दे दे। बाकी आप अपना व्यू पॉइंट जरूर बताइए कमेंट में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।